हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम ashok leyland share की एक एनालिसिस करेंगे, उसका रिव्यू करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये पिछले तीन महीने से अगर देखें तो एक रेंज बाउंड टेरिटरी में ये ट्रेड हो रहा है। 165 से 187 के बीच में ये ट्रेड हो रहा है। हमने कई अशोक लीलैंड के शेयर के ऊपर में एनालिसिस के वीडियो लेके हम चैनल पे आए। लास्ट वीडियो जो आया था अशोक लीलैंड के शेयर पे, वो आया था 17 नवंबर 2023 को, जब प्राइस 174.3 पे ट्रेड हो रही। ये हम सब जो प्राइस आपको बता रहे हैं ये डिविडेंड एडजस्टेड प्राइस है। तो इसका मतलब करंट प्राइस को देखें तो पिछले तीन महीने में इस स्टॉक ने करीब ढाई परसेंट का एक नेगेटिव रिटर्न दिया है। हम ashok leyland share पर जब लास्ट ईयर 2023 में फरवरी मंथ की समाप्ति हुई थी, तब भी एक वीडियो लेके आए थे 28 फरवरी। उस समय से इस स्टॉक ने करीब साढ़े अठारह परसेंट का एक रिटर्न दिया है। तो साढ़े अठारह परसेंट का रिटर्न ऑन फेस वैल्यू तो अच्छा नजर आता है, लेकिन ऑटो सेक्टर्स के दूसरे स्टॉक ने आउट परफॉर्म किया। तो ये स्टॉक का अगर निफ्टी से कंपेयर करें तो पिछले एक साल में अंडर परफॉर्मेंस रहा है। अगर सेक्टर के इंडेक्स से कंपेयर करें तो भी अंडर परफॉर्मेंस रहा है। तो इस वीडियो में हम इसके ब्रॉड फंडामेंटल्स को चेक करेंगे, उसके बाद चलेंगे प्राइस चार्ट पर, जहां multi time frame technical analysis के आधार पर जानने की कोशिश करेंगे कि क्या संभावनाएं आगे नजर आ रही है, क्या आगे जाके ये स्टॉक एक अच्छा रिटर्न दे सकता है। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। चलिए इस एनालिसिस की शुरुआत करते हैं। अशोक लीलैंड के अगर ब्रॉड फाइनेंशियल्स को चेक करें तो इसका पायस्ट्रोकी स्कोर दोस्तों सिक्स है। इसका मतलब एवरेज फाइनेंशियल्स को ये इंडिकेट करता है। हम ये नहीं बोल सकते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स वाली ये कंपनी है। जब भी हम किसी स्टॉक में निवेश करते हैं तो सबसे पहले दो एस्पेक्ट्स को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या स्टॉक अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो ऑब्वियसली स्टॉक ने पॉजिटिव रिटर्न तो दिया है, लेकिन अगर इसके अल्फा को चेक करें तो ये नेगेटिव अल्फा स्टॉक है। अगर इसके बीटा को चेक करें तो ये लेस देन वन है। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि इसकी वोलेटिलिटी कम है।
और नॉर्मली जब वोलेटिलिटी कम होती है तो ऐसे स्टॉक को, ट्रेंड को राइट करना थोड़ा सा आसान हो जाता है। इसके अलावा हमें समझना चाहिए कि करंट मार्केट प्राइस पर क्या ये स्टॉक सस्ता है, इसका वैल्यूएशन क्या है। तो मैं ये तो नहीं बोलूंगा कि ये स्टॉक सस्ता है, लेकिन ये जरूर बोल सकते हैं कि स्टॉक रीजनेबल प्राइस पे ट्रेड हो रहा है, क्योंकि अगर करंट मार्केट प्राइस को कंपेयर करें इंट्रिंसिक वैल्यू या फेयर वैल्यू प्राइस से, तो ये करीब 2.3% एक्सपेंसिव नजर आ रहा है करंट मार्केट प्राइस। तो हम ये बोल सकते हैं कि इसका वैल्यूएशन जो है रीजनेबल है, सस्ता नहीं है। क्या अशोक लीलैंड के बिजनेस में ग्रोथ है आगे जाके? तो इसका ग्रोथ पोटेंशियल समझना जरूरी होता है जब भी हम किसी स्टॉक में निवेश करते हैं। वैसे तो वैल्यू इन्वेस्टर बोलेंगे कि एक बार वैल्यूएशन चेक कर लिया तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बट अगर ग्रोथ है तो पोर्टफोलियो के बढ़ने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है। तो आने वाले समय में जो प्रॉफिट का प्रोजेक्शन है, कंपनी का प्रॉफिट 34% से बढ़ने की संभावना है, तो पोटेंशियल तो नजर आ रहा है। वहीं अगर अर्निंग ग्रोथ की बात करें तो अर्निंग ग्रोथ का जो एस्टिमेट है वो है 12.8%। ये इंडस्ट्री के अर्निंग ग्रोथ से कम नजर आ रहा है, क्योंकि इंडस्ट्री इसी पीरियड में 16% से ग्रो करने की संभावना है and broader Indian stock market का ग्रोथ जो है वो 17.8% से रहने की संभावना। रेवेन्यू ग्रोथ भी कम नजर आ रहा है, 2.2% है, जबकि इंडस्ट्री का रेवेन्यू ग्रोथ 12.5% से रहने की संभावना है एंड भारतीय शेयर बाजार का ब्रॉडली 10.6% से रहने की संभावना है। तो ग्रोथ का पोटेंशियल तो है, लेकिन हम इसे बहुत एक्सीलेंट ग्रोथ पोटेंशियल नहीं बोल सकते। अब यदि या तो आप इन्वेस्टर हैं, शेयर होल्डर हैं कंपनी के, तो आपकी चिंता वाजिब हो सकती है कि क्या इसका जो पॉजिटिव आउटलुक है वो ऑलरेडी प्राइस इन हो चुका है, और शायद इसी कारण से पिछले 3-4 महीने से देखें तो यह स्टॉक अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू या फेयर वैल्यू के इर्द गिर्द घूम रहा है, साइडवेज मूवमेंट नजर आ रहा है। अगर आप पोटेंशियल इन्वेस्टर हैं कि आप विचार कर रहे हैं कि इस स्टॉक में निवेश करना है, तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि पहले हम रिस्क के फैक्टर को भी समझें। इसमें इनहेरेंटली दो रिस्क हैं। नंबर वन, इसका डेट इक्विटी रेशियो जो है वो 306.5% है, जो बहुत अधिक है, और साथ में जो डेट है वो ऑपरेटिंग कैश फ्लो से कवर्ड नहीं।
साथ में जो कंपनी का डिविडेंड पे आउट है वो भी कैश फ्लो से कवर्ड नहीं है, तो ये इनहेरेंट रिस्क है। लेकिन एक बात है कि जो इंटरेस्ट का ऑब्लिगेशन है, तो इंटरेस्ट जो है वो अर्निंग से या इबिट से कवर्ड नजर आ रहा है। वैल्यूएशन के टर्म्स में एक और पॉजिटिव एस्पेक्ट मुझे नजर आ रहा है कि इसका प्राइस टू सेल्स रेशियो जो है वो सिर्फ 1.1 है। ये केवल 2 से कम ही नहीं, ये इंडस्ट्री का जो मीडियन है 2.7 उससे भी कम नजर आ रहा है। तो ब्रॉडली हमने देखा कि एक स्टॉक एटलीस्ट एक्सपेंसिव नहीं, वैल्यूएशन में रीजनेबल नजर आ रहा है, ग्रोथ पोटेंशियल भी नजर आ रही है। कंसर्न का एरिया क्या है? रिस्क, कि डेट इक्विटी रेशियो जो है बहुत हाई है और डेट जो है ऑपरेटिंग कैश फ्लो से कवर्ड नहीं, और जो डिविडेंड पे करती है कंपनी वो भी कैश फ्लो से कवर्ड नहीं। तो चलिए दोस्तों अब स्ट्रेट अवे चलते हैं प्राइस चार्ट के ऊपर में और ashok leyland share की technical analysis करते हैं और प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं क्या प्राइस एक्शन के अनुसार, टेक्निकल स्टडीज के अनुसार संभावनाएं क्या भविष्य में नजर आ रही। दोस्तों वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए।
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
तो technical analysis की शुरुआत करते हैं मंथली प्राइस चार्ट से। ये मंथली प्राइस चार्ट है एनएससी इंडिया के ऊपर। अब यहाँ देखें आज मंथ की शुरुआत हुई है। हम ये जो एनालिसिस कर रहे हैं फर्स्ट मार्च को जब मार्केट क्लोज हुआ उसके बाद हम ये एनालिसिस कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखें इसकी क्लोजिंग प्राइस है 171.95। तो इस तरह से ये 1.21% ये हायर क्लोज हुआ है फर्स्ट मार्च के दिन। यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों कि यहाँ पे देखिए इसका लाइफ टाइम हाई था, अर्लियर जो ऑल टाइम हाई था वो यहाँ पर था और ये एक फाइनल वर्डिक्ट था मार्केट का 149.7। अब इसका ब्रेकआउट हुआ यहाँ पर, इस जगह पे ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट काफी हेल्दी ब्रेकआउट था क्योंकि प्राइस ने पहले करेक्ट किया, कंसोलिडेट किया और उसके बाद में ये ब्रेकआउट हुआ।
और ये जो राउंडिंग पैटर्न बना है ये फाइव इयर्स से अधिक का राउंडिंग पैटर्न है। तो चार्ट पैटर्न तो बड़े स्ट्रांग नजर आ रहे हैं। अब यहाँ पे देखें अगर ध्यान से तो यहाँ पे हमें और क्या नजर आ रहा है, मार्केट का स्ट्रक्चर क्या है, higher highs and higher lows का मार्केट स्ट्रक्चर है। तो प्राइस में कहीं वीकनेस ऐसी नहीं बोल सकते जो नजर आ रही है, लेकिन प्राइस यहाँ पर देखिए एक कंसोलिडेट कर रही है, इस रेंज में कंसोलिडेट कर रही है। 164 से ये रेंज शुरू होता है और करीब करीब आप देखिए यहाँ पर 188, 89 के आसपास में ये ब्रॉडर रेंज है। तो ये रेंज बाउंड ट्रेड हो रहा है। अब यहाँ पर देखिए क्या इस तरह का प्राइस एक्शन हमें पहले नजर आता है, तो यहाँ भी देखिए काफी दिनों तक, काफी महीनों तक ये ऐसा ट्रेड हो रहा था। तो इसकी टेंडेंसी है, इसके पहले भी यहाँ पर ऐसा ट्रेड हो रहा था और इसके बाद ये बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट होता है और फिर ऑल टाइम हाई बनाता है। अब ये सोचते हैं कि ये कंसोलिडेशन हो क्यों रहा है, कि एक तरह की ये टाइम करेक्शन है। तो टाइम करेक्शन को अगर हम देखें समझने की कोशिश, तो पहले हम समझते हैं, ये अगर देखिए इसको ऐसे ड्रॉ करें तो यहाँ पे बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट हुआ था। तो इस बुलिश फ्लैग का पहले हम टारगेट निकालते हैं। तो देखिए मैं टारगेट मेजर कर रहा हूं, ये मैंने प्रोजेक्ट किया और इसको मैं प्रोजेक्ट करता हूं। यहां आप देखिए 189 का इसका टारगेट निकल के आता था इस बुलिश फ्लैग के ब्रेकआउट का। ये इसने अचीव किया है और अब प्राइस कंसोलिडेट कर रही है। इसका तात्पर्य है कि जब इस बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट होगा तो अगला टारगेट इसका 237 के आसपास निकल रहा है, जिसकी संभावना फिलहाल तो प्राइस एक्शन के अनुसार नजर आ रही है। अब एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि जब भी इसमें करेक्शन हो रहा है तो मंथली चार्ट पे प्राइस यहाँ पर सपोर्ट लेती है E M A 21 and volume weighted moving average पे, तो उसके काफी करीब में यहाँ पर ये ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। प्राइस एक्शन को देखें तो प्राइस का ये मेजर रेजिस्टेंस था और ये लेवल आता है 149.7, जो कि नेकलाइन भी है इस राउंडिंग पैटर्न की। और उसके नीचे ये अगर कंसोलिडेशन बैंड को देखें तो इसका लोअर फाइबर आता है 139। तो ब्रॉडली अगर लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव में देखें तो 139 से 149 का जो जोन है ये एक इंपॉर्टेंट डिमांड एरिया है और नेकलाइन जो है 149 पे वो अपने आप में सपोर्ट के रूप में काम करेगी, जिसकी संभावना काफी प्रबल है। उसका रीजन क्या है, यहाँ पर आप देखिए EMA 21 और volume weighted moving average 21 period का कॉन्फ्लुएंस भी है जो अपने आप में सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अब एक नजर रिट्रेसमेंट एनालिसिस करते हैं। प्रायर इंपल्सिव वेव कौन सी है? ये वाली प्रायर इंपल्सिव वेव है।
क्लियर? तो अब इसको एक रिट्रेसमेंट एनालिसिस करके देखते हैं कि क्या संभावनाएं नजर आ रही हैं। तो इसको अगर मैं ऐसे प्रोजेक्ट करूं तो यहां पर आप देखिए थोड़ा सा और करेक्शन की संभावना को हम रूल आउट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि फिलहाल जो प्राइस है ऑफकोर्स यहाँ पे बार बार सपोर्ट ले रही है। ये प्राइस का रिजेक्शन था, काफी बड़ी लार्ज अपर शैडो है और यहाँ पे कॉन्फ्लुएंस है EMA 21 और वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज का। लेकिन एक बार प्राइस में देखिए 167 पे, 167 पे 38.2% रिट्रेसमेंट लेवल आता है। तो इसका तात्पर्य क्या हुआ कि यहाँ पर देखिए इसमें 160 से लेकर 167 हम अब डिमांड एरिया को फाइन ट्यून कर सकते हैं। रिट्रेसमेंट एनालिसिस को मैंने क्या किया, कंबाइन किया डायनेमिक सपोर्ट से, और ये लेवल आता है, अ, समथिंग अराउंड 160, अ, से लेकर 167 का जोन। अब यहाँ पर अगर मैं एक तो मैंने ये इसके हिसाब से निकाला, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव में अगर हम राउंडिंग पैटर्न के हिसाब से टारगेट निकालें तो क्या संभावनाएं बनती हैं। तो चलिए राउंडिंग पैटर्न के हिसाब से मेजर करते हैं और इसे प्रोजेक्ट करते हैं। तो उस हिसाब से इसका टारगेट थोड़ा लॉन्ग टर्म में 331 का निकल रहा है और इसमें पोटेंशियल है 540 के आसपास में जाने का। अब ये यूजुअली देखिए तो, अ, ब्रेकआउट कब हुआ, तो डिसाइसिव ब्रेकआउट हुआ है इसका जुलाई 2023 में। तो जुलाई 2024, जुलाई, जुलाई 2025, तो ये जो राउंडिंग पैटर्न के टारगेट होते हैं इसे करीब 2 साल के पीरियड लगता है। अगर आप अलग-अलग चार्ट को, अ, बैक टेस्टिंग करके देखेंगे तो, अ, अगर वो सक्सेसफुल होता है chart pattern, rounding bottom chart pattern, तो करीब 2 साल का वक्त टारगेट में लगता है। तो अगर हम पहले टारगेट में देखें तो करंट मार्केट प्राइस से क्या रिटर्न का पोटेंशियल है, तो पहले टारगेट में 85% का रिटर्न है और सेकंड टारगेट में तो काफी बड़ा रिटर्न है 198% का। तो अब यह है कि स्टॉक बोर तो जरूर कर रहा है, कई महीनों से यहाँ देखें ये प्राइस जो है ये रेंज में ट्रेड हो रही है और इसमें सही मोमेंटम तभी डेवलप होगा जब प्राइस इस रेंज के बाहर में ब्रेकआउट देगी। चलिए अब वीकली प्राइस चार्ट में चलते हैं। मैं रिट्रेसमेंट को रिमूव कर देता हूं। तो वीकली प्राइस चार्ट में एनालिसिस को आगे बढ़ाते हैं। अब यहाँ वीकली प्राइस चार्ट में देखें तो हम क्या देख रहे हैं, एक मासिव इंपल्सिव वेव था। ये आप देखिए एक मासिव इंपल्सिव वेव है और इसके बाद प्राइस ने करेक्ट किया। ये पहले प्राइस का रेजिस्टेंस था जो अब सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है और प्राइस ने रिसेंटली सपोर्ट लिया है EMA 55 पे। तो यहाँ पर देखें लोएस्ट पॉइंट क्या है, तो वो लोएस्ट पॉइंट करीब आता है 164 के आसपास में। तो फिलहाल जो है एक इंटरमीडिएट सपोर्ट जो है 164 पे नजर आ रहा है। क्या यहाँ पर हम आ, बुलिश फ्लैग पैटर्न को ड्रॉ कर सकते हैं? तो चलिए मैं ड्रॉ करने की कोशिश करता हूं। ये देखिए मैंने इसे ड्रॉ किया और ये देखिए मैं इसको खींच रहा हूं, तो ये एक आने वाला बुलिश फ्लैग दिख रहा है। तो ये बुलिश फ्लैग का अगर डिसाइसिव ब्रेकआउट हो गया तब भी इसमें अपसाइड मोमेंटम डेवलप हो जाएगा और प्राइस के ऊपर जाने की संभावना काफी प्रबल हो जाएगी। अब अगर मैं ये प्रायर इंपल्सिव वेव, ये जो प्रायर इंपल्सिव वेव है, इसकी अगर रिट्रेसमेंट एनालिसिस करें तो चलिए देखते हैं कि रिट्रेसमेंट एनालिसिस के अनुसार क्या निकल के आता है। तो ये देखिए मैंने मेजर किया ये इंपल्स को और यहाँ देखिए प्राइस क्या है, 38.2% रिट्रेसमेंट लेवल पे ये कहीं ना कहीं बार-बार सपोर्ट ले रही है। तो ये देखिए इसका रेंज हो गया, जो कई बार इसे हम रीअक्यूमुलेशन फेज बोलते हैं। ओवरऑल प्राइमरी ट्रेंड जो है वो बुलिश है और ये रीअक्यूमुलेशन फेज का फॉर्मेशन हो रहा है। तो जैसे ही प्राइस इस रीअक्यूमुलेशन फेज के बाहर जाएगी तो ये बुलिश फ्लैग का भी ब्रेकआउट होगा, और अगर ये बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट होता है तो बुलिश फ्लैग के अनुसार क्या पोटेंशियल टारगेट निकलता है, इसको निकालने की कोशिश करते हैं। तो बुलिश फ्लैग के अनुसार पहला टारगेट निकलता है 198 का, बट इसमें बहुत बड़ी संभावना है कि ये 220 तक जाए अगर इस बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट हुआ, क्योंकि नॉर्मली 100% एक्सपांशन तक प्राइस जाती है। तो चलिए अब बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में और रीसेंट प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ गौर से देखें, ये मैं रिट्रेसमेंट को रिमूव करता हूं ताकि चार्ट जो है क्लटर फ्री हो सके। यहाँ हम क्या देख रहे हैं, प्राइस इस लेवल पे बार-बार सपोर्ट ले रही है और इस लेवल पे बार-बार रेजिस्टेंस ले रही है। तो ये हो गया सप्लाई एरिया और ये हो गया सपोर्ट एरिया। तो ये लॉन्ग टर्म बेसिस पे बार-बार प्राइस जो है एक लॉन्ग रेंज में और इतना वक्त जब लगा रही है प्राइस, तो यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि ये जो लेवल है जो प्राइस रिजेक्ट होती है, रिजेक्ट होती है, ये जोन है 184 से लेकर 189.5 का। और यहां पर भी देखिए एक अच्छा कंसोलिडेशन बैंड है, तो ये एंटायर बैंड जो है ये एक सप्लाई एरिया के रूप में काम कर रहा है। वैसे भी अगर देखें तो शॉर्ट टर्म में ही तो डाउन ट्रेंड में आ गया है, प्राइस करंटली सारी क्रिटिकल मूविंग एवरेजेस के नीचे ट्रेड हो रही है। और चिंता का विषय क्या है? चिंता का विषय है कि एस एम ए 144 का स्लोप जो है वो इंक्लाइन डाउन हो गया है। लेकिन अच्छी न्यूज क्या है कि एस एम ए 233 का स्लोप अभी भी अपवर्ड है, एस एम ए 200 का स्लोप अभी भी अपवर्ड है। तो यहाँ पर एक बार हमें चाहिए, अगर ये मल्टीपल बॉटम का फॉर्मेशन है तो इसका अपेक्स कहाँ है? ये है अपेक्स। अपेक्स है करीब, एग्जैक्टली मैं बताऊं इसको रीड करके, तो ये अपेक्स आता है 189.6 पे। तो 189.6 बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल हो गया।
जब तक कोई कैंडल 189.6 के ऊपर में क्लोज नहीं होती है, और जो कैंडल क्लोज होगी वो ये मल्टीपल बॉटम का ब्रेकआउट कैंडल होगी, तो उस कैंडल का जो भी हाई होगा उस हाई का फॉलो थ्रू होना बहुत जरूरी है। और अगर फॉलो थ्रू हो गया तो फिर आप देखिए केवल हम इस डबल बॉटम के हिसाब से टारगेट को एक प्रोजेक्ट करने की कोशिश करें तो भी टारगेट 200 के पार जाने की संभावना बन जाएगी और उसके बाद 209 रुपए पे। तो फिलहाल जो फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से ये सप्लाई एरिया जब तक नहीं निकलता है पैसे लंबे समय तक ब्लॉक हो सकता है। जो लोग ऑलरेडी शेयर होल्डर्स हैं, प्राइस को इन्वेस्ट कर सके हैं, तो ये देखिए ये इंपॉर्टेंट कंसोलिडेशन बैंड है, ये डिमांड एरिया के रूप में काम करेगा। तो कहीं यहाँ पर आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होना चाहिए, क्योंकि आप अगर उसको ट्रेंड को राइड करते आ रहे हैं तो यस स्टॉक ने काफी बोर किया है। कितने वक्त तक ये रेंज बाउंड रहा है, अगर मैं यहाँ से मेजर करूं तो आप देखिए करीब 138 बार्स, 203 दिन हो गए। यही कारण है कि एक अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक रहा है ऑटो सेक्टर में, और अगर बेंचमार्क इंडेक्स निफ्टी 50 से भी कंपेयर करें तो कहीं ना कहीं ये निगेटिव अल्फा स्टॉक है, बट इसका बीटा भी कम है, तो ये एक पॉजिटिव चीज है। एक नजर मोमेंटम इंडिकेटर पे डालते हैं तो अभी तक देखिए बेरिश टेरिटरी में नहीं गया है। अगर हम आरएसआई को देखें जो मोमेंटम इंडिकेटर है, ये ऑसिलेट क्या कर रहा है, 60 के लेवल से 40 के रेंज में, ये टिपिकल साइडवेज मोमेंटम को दर्शाता है। जहां तक फोर्स इंडेक्स का सवाल है तो ये दो दिन के प्राइस एक्शन के बाद जहां बाइंग आई है, जहां प्राइस ने एस एम ए 233 पे सपोर्ट लिया है, तो फोर्स इंडेक्स बुलिश टेरिटरी में आ चुका है। तो इमीडिएट जो टेस्ट है इसका रेजिस्टेंस का वो क्या है, यहां पर आप देखिए इक्कीस फरवरी की कैंडल का हाई है 177.4। तो पहला हमारा जो लेवल है वो वॉच करना चाहिए कि कोई कैंडल 177.4 के ऊपर में क्लोज हो जाए और उस कैंडल के हाई का फॉलो थ्रू हो जाए, तो फिर प्राइस एस एम ए 144 के ऊपर, ई एम ए 21 के ऊपर, S M A volume weighted moving average 21 के ऊपर और ई एम ए 55 के ऊपर में ट्रेड होने लगेगी। ये बंच ऑफ मूविंग एवरेजेस हैं जो इसको दिक्कत दे रहे हैं अपसाइड मूव में। तो ओवरऑल मार्केट का स्ट्रक्चर जो है ये अभी भी हम ये नहीं बोल सकते हैं कि ये स्ट्रक्चर बहुत खराब हो गया है, लेकिन यस वक्त जरूर लेगा क्योंकि बहुत सारे रेजिस्टेंस है इस स्टॉक।
अब जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो उसी समय में अशोक लेलैंड से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज आई, तो उसे भी मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूं। फरवरी महीने की जो सेल्स है उसमें गिरावट दर्ज की गई है बाई सिक्स परसेंट।
अशोक लीलैंड ने 17,464 यूनिट्स का सेल किया है, जो पिछले फरवरी में 2023 में ये फिगर था 18,571 का। तो सेल्स में गिरावट दर्ज की गई है। अब देखना यह है कि मार्केट जब खुलेगा तो कैसे रिएक्ट करता है इस सेल्स फिगर पे। वैसे सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो technical analysis के अनुसार कि जब तक जो रेंज में ट्रेड हो रहा है उस रेंज का ब्रेकआउट नहीं होता है तो फिर तब तक इसमें अपसाइड मोमेंटम डेवलप नहीं हो, और कहीं इस रेंज का ब्रेकडाउन हो गया तो करेक्शन भी डीपर हो सकता है। जितना रेंज है उतना तो नीचे जाने की संभावना बनेगी। तो देखने के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे अतिशीघ्र।